नमस्कार, मैं हूं गायत्री गुप्ता और आप देख रहे हैं SPN9news। और एक बार फिर से मैं अपने खास प्रोग्राम में बात करूंगी गुजरात में उत्तर प्रदेश और बिहार के लोगों को वहां से भगाने के पीछे आखिर क्या है बीजेपी की मंशा और क्या वाकई ये जो पूरा मामला अब सामने आ रहा है, क्या इसका कोई कनेक्शन है आने वाले चुनावों से। साथ ही आपको बताऊंगी कि आखिर अल्पेश ठाकोर की राजनीति क्या है, उनके पीछे आखिर क्यों पड़ी है बीजेपी। इसके साथ ही मैं बताऊंगी कि क्या वाकई अल्पेश इस पूरे मामले में गुनाहगार हैं। साथ ही आपको बताऊंगी कि आखिर बीजेपी की इस पूरे मामले पर अल्पेश को लेकर इतनी क्यों घिर रही है बीजेपी, क्यों इतना घेर रही है बीजेपी अल्पेश को लेकर, क्या बीजेपी की कोई साजिश है आगामी चुनाव को लेकर। साथ ही आपको बताऊंगी कि आखिर जिस तरह से वहां से लोग पलायन कर रहे हैं उसके पीछे की असल सच्चाई क्या है, उसका विजय रूपानी से कनेक्शन क्या है। और साथ ही ये बताऊंगी कि आखिर बिहार और यूपी के लोगों के जाने की वजह से कितने घाटे में आ रहा है गुजरात और आने वाले दिनों में इसके कैसे हो सकते हैं परिणाम। चलिए सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि आखिर मामला क्या था। गुजरात में 14 महीने की बच्ची के साथ बिहार के एक शख्स ने रेप किया था और ये बच्ची है, ये बच्ची बताई जाती है ठाकुर समुदाय की, जो कि जिसके साथ 28 सितंबर, बीते 28 सितंबर को बिहार के एक शख्स ने रेप किया और रेप करने के बाद कहीं ना कहीं जो था ठाकुर समुदाय की बच्ची होने के कारण उसके खिलाफ गुस्सा भड़का और कहा गया कि अल्पेश की जो सेना है, जो कि क्षत्रिय सेना है, जो कि ठाकुर सेना है, उसने लोगों को, उस, वहां उस सेना के लोगों ने UP-Bihar के लोगों के खिलाफ मोर्चा निकाला और कहा गया कि अल्पेश ने इसके लिए लोगों को प्रवोक किया। अल्पेश ठाकोर ने कहा कि वो ठाकुर समुदाय की लड़की है, इसलिए किसी को भी बख्शा नहीं जाना चाहिए। लेकिन अल्पेश जब इस मामले में घिरे तो वो खुद मीडिया के सामने आए, मीडिया उन तक भी पहुंचा और उन्होंने कहा कि इसके पीछे सरासर बीजेपी की साजिश है। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि अगर, अगर वो दोषी हैं तो फिर उनको गिरफ्तार क्यों नहीं किया जाता है। साथ ही उन्होंने रूपानी सरकार को भी घेरा है कि अगर वहां पे स्टेशन और बस स्टेशन पे वहां UP-Bihar के लोग जा रहे हैं तो फिर क्यों नहीं विजय रूपानी उनको रोकते हैं। इसके अलावा उन्होंने बहुत सी बातों को लेकर मोदी सरकार और रूपानी सरकार का घेराव किया है। अल्पेश बीजेपी को घेर रहे हैं तो अब बीजेपी की थोड़ी सी बात कर लेते हैं इस पूरे मामले को लेकर कि क्योंकि कहीं ना कहीं बीजेपी भी इस पूरे मामले का फायदा उठाना चाहती है।
इसलिए क्योंकि यहाँ पर गुजरात में अगर देखा जाए तो इससे पहले ही कुछ ही दिनों पहले बच्ची के साथ बलात्कार हुआ था, तब ये मसला उतना उछलकर सामने नहीं आया जितना ठाकुर समुदाय की लड़की को लेकर हुआ था। और मैं बता दूं कि रविवार को अहमदाबाद में, यानी कि सितंबर महीने में ही अहमदाबाद में 12 साल की लड़की के साथ रेप हुआ था, लेकिन इसमें कोई ऐसा ध्रुवीकरण नहीं हुआ। अब ऐसे में इस पूरे मामले को लेकर ठाकुर समुदाय की बच्ची थी, इसलिए लेकर अगर ध्रुवीकरण किया जा रहा है तो जाहिर सी बात है कि अल्पेश ठाकुर को या तो बदनाम करने की साजिश की जा रही है या तो फिर उनका इसमें गुनाह है। अगर मैं गुजरात के डिप्टी सीएम का जिक्र करूं तो वो नितिन पटेल, वो जो कि वो साफ साफ कह रहे हैं कि अल्पेश इस पूरे मामले के लिए जिम्मेदार है। अगर अल्पेश इस पूरे मामले के लिए जिम्मेदार हैं तो आप उन्हें गिरफ्तार करिए, लेकिन अभी तक वो गिरफ्तार नहीं हुए हैं। और ऐसे में बहुत से जो पत्रकार हैं उन्होंने अपनी राय दी है कि आखिर जो वरिष्ठ पत्रकार हैं जो गुजरात को नज़दीकी से देखते हैं, गुजरात की राजनीति का उन्हें बहुत तजुर्बा है, उन्होंने अपने अपने जो है अपने ओपिनियन दिए हैं और कहीं ना कहीं इससे उनके ओपिनियन से साफ जाहिर हो रहा है कि बीजेपी जो है पूरे मसले का सियासीकरण कर रही है। क्यों कर रही है वो मैं आपको बताती हूँ। ये जो पूरा मामला सामने आया है इससे कहीं ना कहीं बीजेपी जो है एक संदेश देना चाहती है कि कांग्रेस ने हिंदी भाषियों पर हमले कराए और हमारी सरकार ने सुरक्षा दी। मोदी जब तक गुजरात के मुख्यमंत्री रहे तब तक हिंदी भाषियों पर हमले नहीं हुए, लेकिन राजनीति में वक्त के हिसाब से ध्रुवीकरण के तरीके बदलते हैं। राम मंदिर हो, हिंदू मुस्लिम हो, बहुत पुराना मसला हो गया है, इसलिए अब पुराने तरीके जो ये तरीके पुराने पड़ गए हैं, इसलिए अब क्षेत्रवाद को नया मुद्दा बनाया जा रहा है जो कि एक प्रयोग के तौर, तौर पे हो सकता है। यानी ये सिर्फ और सिर्फ एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है। अगर ये मुद्दा अगर सक्सेसफुल होता है तो इससे कहीं ना कहीं बीजेपी जो है अब इस मुद्दे को पॉलिटिसाइज करेगी। हालांकि अल्पेश ठाकुर का जिक्र हुआ किया जा रहा है तो हो सकता है कि कांग्रेस की भी इसके पीछे रणनीति हो, क्योंकि कांग्रेस भी यहाँ पर बीजेपी के खिलाफ कोई ना कोई साजिश की कोशिश कर रही हो। फिलहाल अब बात करते हैं किस तरह से गुजरात के मजदूरों का कनेक्शन है चुनाव से। 6 अक्टूबर को चुनाव आयोग ने पांच राज्यों राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मिजोरम में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान किया और इसी दिन हिंदी भाषी प्रदेशों से आने वाले प्रवासियों को निशाना बनाए जाने की घटनाएं उत्तर गुजरात से लेकर मध्य गुजरात तक फैल गई। इससे पहले सोशल मीडिया पर एक कैंपेन चलाया गया जिसमें स्थानीय लोगों से प्रवासियों से छुटकारा पाने की अपील की गई। इसी दिन नेशनल हिंदी एक चैनल है जिसने एक प्री पोल सर्वे जारी किया जिसमें कहा गया कि राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस को बढ़त मिलने की संभावना जताई जा रही है। इसके बाद बिहार के जो उप मुख्यमंत्री हैं सुशील मोदी, गुजरात के गृह मंत्री प्रदीप सिंह जडेजा, गुजरात में बीजेपी उपाध्यक्ष आई के जडेजा ने इस पूरे मामले के लिए कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराने में देर नहीं लगाई।
इन नेताओं के बयान आने के बाद कांग्रेस की ओर से गुजरात प्रदेश अध्यक्ष अमित चावड़ा ने इस हिंसा के लिए बीजेपी को जिम्मेदार ठहराया। वो क्या कहते हैं वो भी जान लीजिए। वो कह रहे हैं कि ओपिनियन पोल में कांग्रेस की जीत को दिखाया जा रहा है, इससे बीजेपी हताश और परेशान है। उन्हें पता है राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस BJP नहीं आने वाली है, इसलिए अब उत्तर भारतीयों के मामले को लेकर कहीं ना कहीं बीजेपी इसको बढ़ा रही है ताकि वो अल्पेश का घेराव कर सके। अल्प, अल्पेश जो है राधानगर सीट से विधायक हैं, कांग्रेस के विधायक हैं, तो ऐसे में उनका घेराव करके बीजेपी जो है ये दिखाना चाहती है कि कैसे उन्होंने इस पूरे मामले पे अपना एक एक्शन लिया है और उनके लिए सब बराबर हैं। ये कहीं ना कहीं दिखाने की कोशिश में है बीजेपी, ऐसा कहना है कांग्रेस का। चलिए अब बात करते हैं अल्पेश ठाकोर की राजनीति की। राधनपुर विधानसभा सीट से कांग्रेस विधायक बने गुजरात क्षत्रिय सेना के प्रमुख अल्पेश ठाकोर को बीजेपी सीधे सीधे निशाना बना रही है। ठाकुर ने इन विरोध प्रदर्शनों का नेतृत्व भी किया है। उन्होंने ये भी कहा है कि गुजरात में बढ़ती बेरोजगारी की वजह से स्थानीय लोगों, प्रवासियों के बीच संघर्ष पैदा हो रहा है। अल्पेश ठाकुर कहते हैं, मैंने हमेशा शांतिपूर्ण प्रदर्शनों की अपील की है और कभी भी हिंसा का समर्थन नहीं किया है। और अल्पेश ये भी कहते हैं, उनका ये भी कहना है कि जो उन्होंने कहा है वो मैंने आपको स्टेटमेंट सुनाया है। इसके अलावा गुजरात में 2017 का थोड़ा सा जिक्र करती हूँ गुजरात को लेकर, जब वहां पे जिग्नेश मेवानी, हार्दिक पटेल और अल्पेश ठाकुर ठाकुर जो थे सबसे ज्यादा युवा ने चेहरा थे जो जिसने बीजेपी की नाक में दम किया था। और इसके बाद कहीं ना कहीं जिग्नेश और अल्पेश जो है जिनकी राजनीति कहीं ना कहीं और भी ज्यादा मजबूत हुई। और ऐसे में राहुल गांधी ने अल्पेश को बिहार कांग्रेस का ज्वाइंट इंचार्ज बनाया है। अब ये देखिए, अल्पेश को राहुल गांधी ने बिहार का ज्वाइंट ज्वाइंट इंचार्ज बनाया है, तो क्या वो बिहारियों के खिलाफ इस तरह का काम करेंगे? ये सबसे बड़ा सवाल है। दूसरा सवाल ये है कि अगर गुजरातियों, गुजरात में UP-Bihar के लोगों के साथ इस तरह से हो रहा है तो जहां पर गुजराती हैं क्या वहां पर एक्शन नहीं होगा? अल्पेश ने खुद कहा है कि क्या गुजरातियों को वहां से नहीं भगाया जा सकता है? पीएम मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में हिंदू एकता मंच ने पोस्टर लगाया है कि गुजराती पीएम मोदी बनारस छोड़ें। अब जिस तरह से हालांकि पीएम मोदी की तरफ से भी इस पर काफी एक्शन लिया गया है, दो टीमें गुजरात भेजी गई हैं जो पूरे मामले पर देख रेख कर रही हैं। अमित शाह भी कहीं ना कहीं पूरे मामले को देख रहे हैं, लेकिन UP-Bihar को ही टारगेट पे क्यों लिया गया, जबकि पता है बीजेपी को अच्छे से कि UP-Bihar देश के सबसे बड़े राज्य हैं, उत्तर प्रदेश में लोकसभा की अस्सी सीटें आती हैं, तो ऐसे में क्यों UP-Bihar वालों को बीजेपी इस तरह से सियासत का शिकार बनाएगी? क्या क्या वाकई बीजेपी इसके पीछे है? ये भी अपने आप में बड़ा आ, सोचने वाला विषय है कि आखिर क्या बीजेपी इस पूरे मामले के पीछे है, क्योंकि अगर बीजेपी इस तरह की काम कर रही है तो बीजेपी को इसका परिणाम भुगतने के लिए भी तैयार होना होगा। और हो सकता है कि क्षेत्रवाद की राजनीति को लेकर बीजेपी जो इस तरह से मुद्दा बना रही है, क्या पता इसको फायदा मिल जाए। और हो सकता है जो पत्रकार, जो जाने माने पत्रकारों की राय है कि प्रायोगिक तौर पर देखा जा रहा है, तो हो सकता है कि ये जो प्रयोग, उनका प्रयोग हो रहा है, ये प्रयोग सफल भी हो जाए। हालांकि ओपिनियन पोल आने के बाद ही अगर बीजेपी ने कांग्रेस पर तोहमत लगाई है उत्तर भारतीयों को लेकर, तो जाहिर सी बात है कुछ तो मसला है, कुछ तो है जो कि छुप रहा है और दाल के पीछे, दाल में कुछ जरूर काला है। चलिए अब बताते हैं कि आखिर बिहार और यूपी से बिहार और यूपी के लोगों के जाने की वजह से बीस हज़ार जो है तादाद बताई जा रही है, जो कि वहाँ से पलायन कर रहे हैं। पलायन कर भी चुके हैं। उनके जाने से गुजरात का जो व्यापार है वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होगा, क्योंकि वहाँ पर गुजराती काम करते नहीं हैं कारखाने में, वो निचले स्तर पे काम करते नहीं हैं, वहाँ पे जो मजदूर हैं वो UP-Bihar से आते हैं। तो अब ऐसे में कौन करेगा काम, ये सबसे बड़ी बात है और इससे कहीं ना कहीं गुजरात का व्यापार ठप हो सकता है। प्रवासी श्रमिकों के पलायन से गुजरात की औद्योगिक इकाइयां बुरी तरह प्रभावित हुई हैं। इसके पीछे का कारण है इन इकाइयों का पूरी तरह से गुजरात के बाहर के श्रमिकों पर आश्रित होना। अब जब मजदूर पलायन कर रहे हैं तो इसका असर उत्पादन पर साफ दिखने लगा है। त्योहार के मौसम में पहले उत्पादन में बीस फीसद की कमी आई है, बीस फीसद की कमी आई है। और इसके बाद जिस तरह से एक जाना माना अखबार है उसके मुताबिक मैं आपको बता रही हूँ कि आखिर क्या आंकड़े सामने आए हैं। साणंद इंडस्ट्री एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं अजीत शाह, उन्होंने कहा है UP-Bihar के बारह हजार से ज्यादा मजदूर उत्तर गुजरात में काम करते हैं। लोगों ने राज्य छोड़ अपने घर को लौट गए हैं। केवल साणंद से चार हजार जो प्रवासी श्रमिक हैं हाल के कुछ दिन में अपने गृह राज्य लौट आए हैं। और हालांकि पूरे गुजरात में ये हाल नहीं है, बड़े औद्योगिक ठिकाने जैसे कि सूरत, कच्छ, मोरबी, जामनगर और राजकोट पर अभी इसका प्रभाव नहीं पड़ा है और यहाँ पर काम करने वाले मजदूर राज्य नहीं छोड़ रहे हैं। इन इलाकों में सरकार ने अतिरिक्त सुरक्षा भी मुहैया कराई है। चलिए अब बात करते हैं गुजरात में हैवी फिजिकल लेबर से लेकर स्किल्ड और सेमी स्किल्ड उद्योगों में 50 से पचहत्तर फीसद जो है बिहार और यूपी और अन्य राज्यों के जो मजदूर हैं वो काम करते हैं। और गुजरात में कारखाने खाली पड़े खाली पड़े हैं और बस स्टेशनों पर भीड़ लगी है और प्रवासी मजदूर सामान्य रूप से एक लंबी छुट्टी लेते हैं। चलिए अब बताते हैं कि जो भीड़ आपको इस वक्त रेलवे स्टेशन और बस स्टेशन पे नजर आ रही है उसके पीछे का लॉजिक क्या कहा जा रहा है। लॉजिक ये कहा जा रहा है कि इस वक्त दिवाली का त्यौहार आ रहा है, छठ का त्यौहार आ रहा है, तो जो UP-Bihar के लोग हैं वो गुजरात से छुट्टी लेकर, मतलब अपने कारखानों से छुट्टी लेकर, अपने मालिकों से छुट्टी लेकर अपने अपने गृह राज्य की तरफ जा रहे हैं, फिर वो, वो वापस लौट आएंगे। ये लॉजिक दिया जा रहा है। लेकिन लॉजिक ये नहीं है, लॉजिक ये नहीं है, लॉजिक ये है कि उनको धमकाया गया है, उनसे उनके साथ मारपीट की गई है और खुद एक दर, उनका बाकायदा वीडियो सामने आया है। उस वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरह से लोग उनके दरवाजे को बाकायदा खटखटा के पूछते हैं कि आप कहाँ के रहने वाले हैं। वो यूपी और बिहार का बताते हैं तो उनको अल्टीमेटम देते हैं कि इस डेट तक आपको यहाँ रहना है, इसके बाद आपको राज्य छोड़कर जाना पड़ेगा। इसके पीछे की सच्चाई क्या है ये बताया जा रहा गुजरात सरकार और रूपानी सरकार। चलिए विजय रूपानी का जिक्र कर रहे हैं तो आपको बताती हूँ कि विजय रूपानी ने अभी पिछले महीने ही गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने कहा था कि एक ऐसा कानून लाया जाएगा जिससे ये सुनिश्चित होगा कि प्रदेश की इंडस्ट्री में अस्सी फीसदी नौकरी केवल गुजरातियों को ही मिले। और क्या सरकार ऐसी घोषणा करके ये जताने की कोशिश कर रही है कि गुजरात की नौकरियों पर दूसरे राज्य के लोग कब्जा कर रहे हैं? ये रूपानी ने कहा था कि वो चाहते कि अस्सी फीसद जो है गुजरातियों को नौकरी मिले, यानी कि वो खुद ही जब वहां रूपानी सरकार, विजय रूपानी जैसे एक जो मुख्यमंत्री के पद पर काबिज हैं वो अगर कह रहे हैं वहाँ पे वो क्षेत्रवाद फैला रहे हैं तो फिर वो क्या सोच रहे हैं। हालांकि ये हो सकता है कि वो गुजरातियों का भविष्य सोच रहे हो, गुजरातियों का एक, उनका एक अच्छा एक सुनहरा भविष्य खोज रहे हो एक मुख्यमंत्री के तौर पर जो उन्हें जिम्मेदारी मिली है गुजरात के लोगों के लिए, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि जिसकी वजह से गुजरात चल रहा है, और सिर्फ गुजरात क्यों, अगर मैं और भी जगह की बात करूँ तो हर जगह गुजरात चल रहा है। और माफ़ी चाहूँगी मैं, गुजरात की तरह अन्य राज्य भी चल रहे हैं, दिल्ली की बात करूँ, उत्तर प्रदेश की बात करूँ, और भी जो राज्य हैं, और अगर मैं विदेशों की बात करूँ वहाँ पे भी उत्तर प्रदेश और बिहार के काफ़ी लोग हैं। तो क्या वहाँ जिस तरह से है तो क्या वहाँ पे भी क्षेत्रवाद की राजनीति होगी? गुजरात का अधिकतर जो व्यापार है वो UP-Bihar के लोगों की मेहनत पर ही टिका हुआ है। मैं ये नहीं कह रही कि गुजरात, गुजरात के लोग कुछ नहीं करते हैं, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं UP-Bihar के लोगों की त-, क्योंकि वहाँ पर बहुत मेहनत है, क्योंकि उनके राज्य में उतना उनको मेह-, उतना मेहनताना नहीं मिलता है, उतना वहाँ पे रोजगार नहीं है, तभी वो दूसरे राज्यों की तरफ कहीं ना कहीं रुख करते हैं। और इसमें कहीं ना कहीं जो उनके गृह राज्य की जो सरकारें हैं वो भी कहीं ना कहीं दोषी हैं कि क्यों वो अपने राज्य में, आ, रोजगार पैदा नहीं कर रहे कि वहाँ के लोग बाहर जाने पर मजबूर हो रहे हैं। और जाहिर सी बात है, दो जून की रोटी का कमाने के लिए इंसान सरहद पार चला जाता है, तो फिर ये तो अपना ही हिंदुस्तान है। खैर, जिस तरह से अब यहाँ पे बातें सामने आ रही हैं, मैंने आपको बताया आज अपने प्रोग्राम में, लेकिन इससे जाते जाते आपको बता दूं मैं कि गुजरात में अब जो प्रवासी मजदूर हैं वो बहुत कम पैसे में काम करते हैं, जो अन-, गुजराती नहीं है, जो गैर गुजराती हैं वो बहुत कम पैसे में काम करते हैं। तो ऐसे में जो गुजरात में भावना देखी जा रही है वो कहीं ना कहीं बहुत मुश्किल वाली बात है। और ऐसा नहीं, गुजरात में आज से पहले शायद आपने कभी क्षेत्रवाद का लेकर नाम नहीं सुना होगा जितना महाराष्ट्र में हुआ था। हालांकि तो उसको तो पॉलिटिसाइज किया गया था राज ठाकरे की तरफ से, लेकिन गुजरात में ऐसा आपने आज तक नहीं सुना होगा। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहाँ के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, तो आपने आज तक शायद गुजरात में ऐसा नहीं सुना होगा कि गुजरातियों ने ऐसा किया है। तो यानी कि ये खुद ब खुद एक डायरेक्टली मैसेज है कि इस, इस मुद्दे का, मसले का राजनीतिकरण किया जा रहा है। ये इस मुद्दे को छोटी सी आग, चिंगारी को आग बनाई जा रही है, आग बनाया जा रहा है कहीं ना कहीं। और इसके पीछे सबसे बड़ी साजिश या तो कांग्रेस की है या BJP की, या दोनों ही पार्टियों की मिली भगत है, क्योंकि दोनों अपनी राजनीति चमकाने में लगे हुए हैं। लेकिन ओपिनियन पोल सामने आने के बाद अगर उत्तर भारतीयों को लेकर BJP इतनी सजग नजर आ रही है तो जाहिर सी बात है कि BJP क्षेत्रवाद की राजनीति खेल रही है और उसको कहीं ना कहीं उसी फाय-, उसी के दम पे वो खुद को चुनाव में अव्वल दिखाना चाहती है और सफलता हासिल करना चाहती है। तो कुल मिलाकर मैंने आपको बताया कि किस तरह से UP-Bihar के लोगों के जाने की वजह से गुजरात के व्यापार पे क्या असर पड़ रहा है, गुजरात का चुनावी कनेक्शन क्या है, मजदूरों का कनेक्शन क्या है, अल्पेश ठाकोर की राजनीति क्या है और उनको बिहार का ज्वाइंट इंचार्ज बनाया गया, उसके बाद इस तरह का मसला उछला है। ठाकुर समुदाय की बच्ची है इसलिए शायद इस मसले को उछाला जा रहा है, नहीं इससे पहले भी रेप हुआ था तब क्यों नहीं मसला उछला गुजरात में। तो यानी कि इस पूरे मुद्दे का कहीं ना कहीं सियासीकरण किया जा रहा है। और गुजरात में ऐसा नहीं है कि इससे पहले वहां पे UP-Bihar के लोग नहीं थे, थे, लेकिन अब अगर इस मुद्दे को उछाला जा रहा है तो जाहिर सी बात है इसका सीधा सीधा लॉजिक बनता है, इस पे इसका सीधा कनेक्शन जो है चुनाव से है। और ऐसे में किसी ना किसी पार्टी को तो इसका जो है बहुत फायदा होने वाला है और किसी ना किसी पार्टी को बहुत नुकसान।
BJP की राजनीति मैंने आपको बता दी है कि वो क्षेत्रवाद की राजनीति करके कहीं ना कहीं साबित करना चाहती है कि कांग्रेस के विधायक ने अल्पेश ठाकुर ने ऐसा किया और देखिए हमने ऐसा एक्शन दिया। लेकिन गुजरात सरकार ये बताए कि जो वहां से छोड़ के जा रहे हैं उनको वापस लाने के लिए क्या कर रही है गुजरात सरकार। रूपानी सरकार, विजय रूपानी कहते हैं कि वापस आ जाओ। अरे कैसे वापस आ जाए आप बताइए पहले। वो कहते हैं कि जितने भी लोग गिरफ्तार किए गए हैं जब वो सारे के सारे अल्पेश ठाकुर की सेना से जुड़े हुए हैं, तो आप क्यों नहीं एक्शन लेते हैं? आप अल्पेश ठाकुर के खिलाफ प्रूफ लेकर आइए, आप तो लॉजिकली बात करके रखिए ना। तो कहीं ना कहीं अल्पेश भी अपनी जगह बिल्कुल सही है कि उनको फंसाया जा रहा है। फिलहाल पूरे मामले पर मैंने आपको बताया है। कल फिर से मैं आपके सामने एक बड़ा मुद्दा लेकर सामने लेकर हाजिर होंगी, लेकिन तब तक के लिए नमस्कार।